पढ़ाई करते हुए जिस टॉपिक को आपने स्किप किया है उसी टॉपिक के ऊपर अगर एग्जाम में सबसे ज्यादा सवाल आए हो तो, ठंड में जब आप नहाने जाते हो उसी समय पे अगर गर्म पानी आना बंद हो जाए तो, किसी भी लंबी लाइन में जहां पे आप खड़े हो और जब आप ही का नंबर आए तभी सामने वाला अगर काउंटर बंद कर रहा होगा तो, कल सुबह उठ के खाऊंगा ये सोच के जब रात में आप पिज्जा का लास्ट बाइट फ्रिज में रखते हो और सुबह उठ के जब देखते हो कि ऑलरेडी किसी ने वो पिज्जा खाया हुआ है, तो आपकी फेवरेट सीरीज या फिर कोई मूवी जिसका क्लाइमैक्स या फिर सीजन फिनाले एकदम बकवास सा शूट किया गया हो तो, आपके दोस्त को एग्जाम के पहले आप ही ने सिखाया है और उसी दोस्त को रिजल्ट के बाद आप ही से अच्छे नंबर आए हो तो, भाई इतनी सारी जो मोमेंट्स है ये आपको अनहैप्पी कराने के लिए बिल्कुल काफी है। लेकिन ये तो बस एक ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। Hi friends, this is Rounak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे चैनल aalsi Engineer पे। दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे रिक्वेस्ट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आपको आज छह ऐसी चीजें बताऊंगा कि वो आपको लाइफ में लाइफ टाइम अनहैप्पी रहने के लिए बहुत मददगार साबित होगी। अब भाई सार्केज्म तो बनता ही है ना, तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट के साथ। नंबर एक, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, इनमें से एक तो पूरा का पूरा पास्ट में रहो। हमेशा ये सोचो कि यार आप ही के साथ इतना बुरा कैसे हुआ, लोगों ने कैसे आप ही के साथ गलत किया और आप कहां कहां पे फेल हुए, ये सोच सोच के ओवरथिंक कर करके बस दूसरों को कोसने का ही काम आप करते रहो। या फिर फ्यूचर के बारे में सोचो, भाई जब ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा तब शायद खुश रहूंगा, जब अच्छी जॉब लगेगी तब शायद खुश रहूंगा, जब घर पे गाड़ी आएगी तब शायद खुश रहूंगा, जब खुद का घर होगा तब शायद खुश रहूंगा। अब ये सब सोचते सोचते इल्यूसिव हैप्पीनेस के पीछे आप भाग तो रहे हो, बट खुद अपने हाथ पांव बिल्कुल भी नहीं हिला रहे हो। अब आप मुझे बताइए, प्रेजेंट में रह के छोटी छोटी मोमेंट्स, छोटी छोटी खुशियां चेरिश करने से या फिर आपका जो फ्यूचर प्लान है उसको प्रॉपरली एग्जीक्यूट करने से क्या ही किसी का भला होगा, है ना। नंबर दो, मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता हूं, मैं इस चीज के लायक नहीं हूं, मैं उस चीज के काबिल नहीं हूं, ये सोच सोच के कभी खुद को आगे प्रमोट मत करो। हमेशा लो ऑन कॉन्फिडेंस रहो, लोगों से दूर रहने की कोशिश करो। या फिर ओवर कॉन्फिडेंट बनो, भाई मेरे सामने तो सारी दुनिया पानी कम है, जो मैं करूंगा वही सबसे बेस्ट रहेगा और सभी को वही फॉलो करना पड़ेगा, मुझे कोई सिखा नहीं सकता और मैं किसी से कभी नहीं सीखूंगा, ऐसा ओवर कॉन्फिडेंस वाला एटीट्यूड रखो। अब मुझे बताइए ना, सभी लोगों को साथ लेके नई नई चीज़ें जहां से मिल रही है वहां से सीखते हुए कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ने से क्या ही किसी का भला हुआ है। नंबर तीन, कोई अगर आपसे बेटर कर रहा है तो उस पर इतना जलो, इतना जलो, उसकी इतनी बुराइयां करो और हमेशा सोचो कि ये इतना ऊपर कैसे गया और उसको कब मैं नीचे लेके आ सकता हूं। या फिर ऐसे लोग जो आपसे अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, कोशिश ही कर रहे हैं, उनको गालियां दो, उनको बोल बोल के इतना डिप्रेस करो कि वो कभी आपके आपसे आगे बढ़ने की कोशिश ही ना करे। अब किसी को हाथ दे के, अपने साथ लेके या फिर अपने आगे जाने के लिए एनकरेज करने से, एप्रिशिएट करने से मुझे बताइए क्या ही किसी का भला होगा। नंबर चार, दिन भर बस वो इलॉजिकल बेतुकी सी वेब सीरीज, मूवीज, सीरियल्स ही देखा करो। अगर थोड़ा बहुत समय बचा तो एफबी इंस्टा है ही, पचासों बार वहां पे रिफ्रेश करके जो फीड्स आते हैं वही हमेशा पढ़ते रहो। और अगर इससे भी समय बच रहा है तो भाई गेम्स तो आप खेल ही सकते हो ना। अब अच्छी बुक्स, अच्छा content, limited social media use करने से क्या ही किसी का भला होगा, है ना। नंबर पांच, अगर आप खुद के लिए कोई टास्क असाइन कर रहे हो तो वो टास्क पिक करो, उसको आधा अधूरा ही करो और बीच में ही छोड़ दो, आपका मन भर जाएगा। फिर आप दूसरा टास्क लो, उसको भी पिक करो, आधा अधूरा करो, बीच में से छोड़ दो, वापस से आपका मन भर जाएगा। ऐसे ही नंबर ऑफ टास्क लो, आधा अधूरा छोड़ो और अपने मन को भरा भरा ही रखो और jack of all trades but master of none बन जाओ। अब आप मुझे बताओ, कोई एक आध काम शिद्दत से लेके उसको परफेक्टली एंड तक एग्जीक्यूट करने से क्या ही किसी का भला हुआ है, है ना। नंबर छह, लाइफ में अगर कोई भी प्रॉब्लम आए ना तो बस दो लोग तो फिक्स है जिनको आप हमेशा हमेशा के लिए ब्लेम करते हो। नंबर एक, नसीब, मेरे ही नसीब में ऐसे कैसे हुआ, और नंबर दो, हे भगवान ये मेरे साथ आप क्या कर रहे हो। अब इन दोनों से आपका मन ना भरे तो भाई पूरी दुनिया यहाँ पे है जिसको आप हमेशा ब्लेम कर सकते हो, खुद पे कभी कुछ आने मत दो। बट हर प्रॉब्लम का कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं हल ज़रूर निकल सकता है। इस पॉजिटिव माइंडसेट के साथ उसके सोल्यूशन निकालने की कोशिश करने से मुझे बताइए क्या ही किसी का भला होगा। दोस्तों, मैंने आज ये छह पॉइंट्स आप लोगों के साथ डिस्कस करे और ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स अभी भी निकल सकते हैं। आपको कुछ अच्छा पॉइंट लगे तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। कहते हैं ना, अगर घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है, और मैंने बस यही करने की कोशिश करी। आई होप ये जो reverse psychology है ये आपके लाइफ में आपको कहीं ना कहीं मददगार ज़रूर साबित होगी। दोस्तों, अगर मेरा काम पसंद आ रहा है तो ये वीडियो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए thank you, thank you so much.